गुड मॉर्निंग बच्चों, आज मैं आपको 7th क्लास का नया एक स्टोरी बताने जाने वाले हूँ, घंटे की आवाज सब लोग अपनी बुक निकालिए से पेज नमबर 64 सब लोग निकालिए पेज नमबर 64, घंटे की आवाज सब लोग को दिखाए देता है, देखो पेज नमबर 64 और 65 सब लोग निकालिए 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 पेज नमबर 64 और 65 मन्सले वनना वड़तुने, मूडो पिच्चरले जुड़न्टी, तन्नु कटल दीसकोनी, लाइट, लैंड दीसकोनी वेलतुन नरू, मूडो पिच्चरले एदो राक्षेस गनन वड़तुन्नू मुग्रकी, तरवाथ नालगो पिच्चरले यहम उन्दी एक राजा, राजा आदेशा मिस्तुना गना वड़तुन्दी जुड़न्टी, तो नेक्स्ट पिच्चरले वेलतुन्दी, तो नेक्स्ट पिच्चरले वेलतुन्दी, तो नेक्स्ट पिच्चरले वेलतुन्दी, तो नेक्स्ट पिच्चरले वेलतुन्दी, पिच्चर वेलतुन्दी, तो ने इस टोरी घंटे की आवाज सब लोग अपनी बुक निकाली अपनी फिंगर्स अपनी बुक पर रखी और मेरे साथ पढ़ी पुराने जमाने की बात है एक था नर्सापुर नगर वह चारो और से पहाडियों और जंगलों से गिरा था कुछ दिनों से लोग परेशान थी जंगल से रहर रहकर घंटे बजने की आवाज आती थी लोग हैरान होकर एक दुस्रे से पुछते भाई यहां आवाज कहा से आ रही है हमें तो बहुत डर लग रहा है रात उने पर घंटे की आवाज और देज हो जाती लोग नीच चोड़ कर रात बर जागने लगे न जाने यहां आवाज कहा से आ रही है लगता है कुछ गुराम होने वाला है फिर एक मुसाफिर ने कहा जंगल में एक भयानक राक्षस रहता है वही घंटा बजाता रहता है अब लोग और भी डर गए सब मिलकर राजा के पास गई लोगों ने कहा महराज घंटे बजाने वाले राक्षस से बचाईए उन्होंने कहा जो भी घंटा बजाने वाले राक्षस से मुक्ति दिलाएगा उसे धेल सारा इनाम दिया जाएगा सो देखो उसी नगर में होशियार लड़की रहती थी, वह राजा के पास गई, उसने कहा महराज मैं घंटा बजाने वाले राक्षस का मुगाबला करूंगी सब लोग आचर्य चकित थे, लड़की जंगल गई, वहाँ उसने काटे और जारिया साप कर एक जोपड़ी बनाई, वहाँ पशु पक्षी आने लगे, एक दिन घंटे की आवाद सुनाई दी, तो लड़की उसी दिशा की और दोड़ी, देखा गी सामने बंदरों का जून है उनी के बीच में एक बड़ा सा घंटा पड़ा है, बंदर रहरा अंकर उसे बजाते थे, लड़की ने एक ठेली में धेल सारे फल बरकर बंदरों के सामने डाल दिये, सब बंदर फल खाने में लग गए, लड़की ने घंटा उठाया और खुशी खुशी घर पोची, समझ गई थी कि घंटे वाले राक्षेस की बाद जूटी है, वास्तों में घंटा बंदर ही बजाते थे, उस दिन के बाद से घंटा बजने की आवाज किसी ने नहीं सुनी, होश्यार लड़की को राजा की और से धेल सारे उपहार मिले, सब ने उसकी होश्यारी और हिम्मत की प्रशांसा की, तो कुछ समझ में आईए आपको, फिर से एक बार पढ़ेंगे, हम लोग अपनी उंगली अपने बुकपर रखिए, फिंगर्स, और मेरे साथ फिर से एक बार पढ़ें रेको, पुराने जमाने की बात है, एक था नर्सापुर नगर, वह चारों और से पह कुछते, भाई, यह आवाज कहा से आ रही है, हमें तो बहुत डर लग रहा है, रात होने पर घंटे की आवाज और तेज हो जाती, लोग नीट छोड़कर, नीट छोड़कर, रात रात भर जागने लगे, न जाने यह आवाज कहा से आ रही है, लगता है कुछ बुरा होने वाला है फिर एक मुसाफिर ने कहा जंगल में एक भयंकर, जंगल में एक भयानक राक्षस रहता है, वही घंटा बजाता रहता है देखो अपलग और भी दर गए सब मिलकर राजा के पास गए लोगों ने कहा महाराज हमें घंटा बजाने वाले राक्षच से बचाईए उन्होंने कहा जो भी घंटा बजाने वाले राक्षच से मुक्ति दिलाएगा उसे धेल सारा इनाम दिया जाएगा तो रेखो उसी नगर में होशियार लड़की रह दी थी, वह राजा के पास गई, उसने कहा महराज में घंटा बजाने वाले राक्षस का मुकाबला करूंगी सब लोग आचरिय चकित थे, लड़की जंगल गई, वहा उसने काटे और जाडिया सापकर एक जोपडी बनाई, वहा पशू पक्षी आने लगे, एक दिन घंटे की आवाज सुनाई दी, तो लड़की उसी दिशा की और दोड़ी, देखा की सामने बंदरों का जूंध है, उन बंदर रह रह कर उसे बजाते, लड़की ने एक पहले में धेर सारे फल भर कर बंदरों के आगे डाल दिये, सब बंदर फल खाने में लग गए, लड़की इने घंटा उठाया और खुशी-खुशी घर पोची, वह समझ गई थी कि घंटे वाले राक्षस की बाद चूटी ह वास्कव में घंटा बंदर ही बजाते थे, उस दिन के बाद से घंटा बजाने की आवाज किसी ने नहीं सुनी, होशियार लड़की को राजा की ओर से धेर सारे उपहार मिले, सब ने उसकी होशियारी और हिम्मत की प्रशांसा की सो यह है हमारा घंटा बजाने की जो स्टोरी, उस समझ में आपको, एमेन आर्तमाहिन दा, सचुड़नी मलाव के सारी, से पुराने जमाने की बाद, आंटे उका पातकालंदी उका माटा, पातकालंदी उका माटा, कि एक था नरसापूरनगर, नरसापूर उका विलेज उन् बह चारो और से पहाडी और जंगलो से गिरा था चारो और चुट्टू मुद्धं फोरेस्ट उन्दी मदला पो उर होंदी तेल सामिकु मदला उरु चुट्टू मुद्धं फोरेस्ट गा उंडे वर्गला दन पेर हैंदी नर्सापुर नगर देगो नरसापपुर नगर कुछ दिनों से लोक परेशान थे कुछ दिनों से लोक परेशान थे अठीं चाला रोzna लन उंदी चाला अंदरु प्रॉब्लेम ला उन्न औरु चाला बादगा उन्न आरु येंदु कू? जंगल से रह रहकर घटा बजाने की आवाज आती थी चुट्टु पकलन मत्तम फौरेस्ट हुँदी फौरेस्ट हुँदे वरकला अलाने वालो फौरेस्ट हुँदी तनकू एम अन्पीस हुँदी ओक साम बेल साउंड होशुदी डेली एम जेसुन्दी डेली बेल साउंड होसुन्दी चुट्टु पक्क मुद्धं फारेस्ट उन्दी वरकला तनवक अंदरू उरोलू चाला बैपटरू अरे एम ऐंदी रोज रोज बेल साउंड होसुन्दी एम ऐतुन्दी एबरी बेल गोड़तुन्नरू आनि चाला बादा पड़तु नरू चाला प्राब्लम आंटे चाला आटे येटू टेंशन वड़तु रू अंदरू सेजूरंडी लोग हैरान होकर एक दूस्ते से पुष्टे थे चाला आंदर येट चाला आटेंशन वड़ी वालव विलाने अड़वतु रू अरे ये मैंदी साउंड एकड के लूंडी उस्तु नि मना के इंदू साउंडी मना विलेज लाने इंदू कीना वड़तु नि सुष्टे चुट पकम होते पौरेश्ट उंदी से जुरंडी यहां आवाज कहां से आ रही है हमें तो बहुँ डर लग रहा है सो माग चाला बयम आईतुंदी टेंशन वाला विला वाला का अंदर आड़ गड़म चरगींदी कानी येवर की आधी प्रॉब्रेम सौल गाले दू से लेको रात उन्ने पर घंटे की आवाज और तेज हो जाती थी सो रात रियायन तरवात आ बयल साउंड इनका वेर्गु थुंदी इनका साउंड एको उस्तुंदी सो पोध्धान हुँडिया नढें नौर्मल गा साउंड ऊच्छा वारकला तनको कोंचँ लाइड अटेंचन वाड़तुंदी कानी मात्रमो रात रियाया वारकला आ बयल साउंड इनका इनन्का इन्न वाड़तुंदी इन पड़े वरकला लोग नीन चोड़कर राध राध बर जागने लगे अंदर राध रिपगलू निद्रनी मानेसी अंदर पूचोनुई अटेटु विलन वलन अड़वड़ मोदल वेटार। अयो एमा हिंदी एमा हिना आयतुंदा एनदु की पेल सावण उसुनी मनके एनदु की नवड़तुनी चुटुपकले यानता फोरेश्ट उन्डवरकले येवरेन उन्नरा येवरेन दोंगल उन्नरा येवरेन राक्षे सुरून नरा आनी तनु बैपड़ी टेंशन वड़ी अंदर मंदी उपरोकरनी निद्रक आपूँटा निद्रनी एजेसी तनुनो रात रिपगलो अलाने उन्डी पोतुन नरू तो रात रा बर जागने लगे न जाने यहाँ आवाज कहा से आ रहे ही लगता है कुछ बुरा मुने वाला है तो ये साउंड एकड़के लुटे उस्तुन दी कि येदे न मनकु छट्टा का जरुटता दा इसके मनके देना जरुटता दा आनी तनु विंच कुटता रू एवरो उरलो मन्दी अंदरो विंच कुटता रू और ये मनके वेना जर्गडान की बोतुन दा अंदु के साउंड होस्तुन दा आनी वालो बैपड़तुन नरू फिर एक मुसाफिर ने कहा जंगल में एक भयानक राक्षयस रहता है तो तनु एम जप्पैड़ू इनका बायपड़ी चिरारू की फरेशला उक पिद्द राक्षयस ओड़ू नडू आ राक्षयस ओड़ी बेल नी गोड़तू नड़ानी चपतू नडू राक्षयस ओड़ नाटे अंदर मंदिली दिनेसर नाटे इनका बायपड़तू नरू जनालू तो तो नाटे पिर एक मुसाफिर ने कहा कि जंगल में एक भयानक आटे चाला भयंकरम राक्षयस ओड़ू नडू आ राक्षयस ओड़ी गंडा साउंड चेस सुन नड़ानी पैसेंजर अपको वेरे विलेजन नड़ी ओगायना चप्पेंडू अब लोग और्बीडर गे सो इपडू इनका चाला भय पड़तू नरू पिल्ललू सब मिलकर राजा के पास गे अंदर गल्षी एवर दगिर वेल्लारू राजा दगिर की वेल्लारू सब महाराज हमें घंटा बजाने वाले राक्षयस से बचाईए सब महाराज हम माकु इघंटा इखोट्टिना गंटा राक्षयस से बचाईए अंदर चप्तनरू जनालू राजा दोटी सब नेक्स देखो उन्होंने कहा जोबी घंटा बजाने वाले राक्षयस से मुक्ति दिलाएगा उसे धेर थारा इनाम दिया जाएगा तो राजा एंजेस याड़न अंडे येबबर रहना इबल साउंड गेशना राक्षयस से वरना का पाड़ते वालकू पेद्ध इनाम नेनु चप्पिना एन गिप्टली इस्थानू पेद्ध उपहारन इस्थानू अनि राजा आदेशं चेस याड़ू सेटुडंडी उसी नगर में एक होश्यार लड़की रहतीची से अलाने नर्सापूर नगर लाने उक होश्यार उक अथी देलेंटोट एक अम्माई उन्टुन्दी उसी नगर में होश्यार लड़की रहतीची वह राजा के पास गई तनू राजा दगेर की बिल्लिन्दी गंटा आंडी वेल राक्ष्यस नी नेनु एम जेसानु अनु अनु संपेशी नेन पोराड़तानों नी आम्माई चप्पेंदी सेजुरांड इसम लोग आचरिय चक्कित्ते अंदर ये अंदरू चाला आचरिय चक्किता है यारू अरे इअम्माई इनता चिणनु उसी पेदधपेदअ जनाले बयपाड़तुन नारू कानि इअम्माई ये मन्तुन दी आ राक्ष्यस नटी नेनु कापारतानू उन्हे नां राक्ष्यस नटी पोराड़तानू नुन चप्तुन दी कानी अंदर मात्रमुँच आला आचरे चकीता है यारू आप पिल्ला ने जूसी देखो लड़की जंगल गई सो आमाई आप फॉरेस्ट की वेलिंदी वहा उसने काटे ओर जाडिया साफ कर एक जोप्डी बनाई तो आने आमा एम जेसिंदी आप फॉरेस्ट लॉन है यारत ने फॉरेस्ट की वेलिंदी काटे आनाँटे फ्रट-खट्टेलू, जाडिया प्रट-अ आकलू , वित्यरस आपनो गुर्शे तयार गड़ी ,अ ने एमसंट ruling। जोपडि जोपडि नाँट। एम सब्सक्रिकों उता। अकड़ा चिन चिन पिट्टलू एनिमल्स उच्चे सुने चिन चिन पिल्ललू अंडे पच्चु पक्षी आने लगी एक दिन घंटे की आवास सुनाई दी उक्को रोजु मात्रम आ अम्माई आनला गुर्षे तैयर दिशना तरवाता आम्माई की चाला दैर्नम आम्माई आ फॉरसला उकटे आ गुर्षेला उन्न दी देखो एक रोजू एक दिन घंटे की आवास सुनाई दी एक रोजू अम्माई आ भूचेला ने उन्डी तनको मल्ला बेल साउंड हीना बड़्ड दी तो लड़की उसी दिशा की ओर दोडी से अम्माई भय पड़कुंटा एम जैसेंदी आला ने आ फोरश लखेलूंड एकड केलूंड साउंड होसंदी आव दारी लखेलूंड बेली दी एकड केलूंड साउंड होसे मिग देल सरे गदा अरे एकड केरूंड सांड वस्तुनिया आनांटे आधारी की एली पे हिंदी दिशाकी और दोडि आँटे उर्की इंदी एकडा सांड वस्तुनिया अकड केरूंडी उर्की इंदी देखा की सामने बंदरों का जून्ड है, आई उनी के बीश में से एक बडाशा घंटा पड़ा है, सो तनल मद्यलान वो पैद्ध बेल उन्ने, आ मधर्डलान व Кол्या कि पैद्ध बेल उन्हाँ इंटेड के इंडी बेल देखो लड़की ने एक थेले में धेर सारे पल भरकर बंदरों के आगे डाल दिये मगनम आया रूँ मगनम नांटे फ्रूट्स वालक चाल आईश्टम का बटी आ उन्ना कोथ लानी आ फ्रूट्स नी तिने स्थुना रूँ से जुड़ांटी लड़की ने घंटा उठाया सो अकड़केलों नी मिल लेगा आ पोधी मदला बेली तनु एम जे सिन्ला नांटे मदला बेली तनु आ बेल्स नी तीसे सिन्ली खुशिक और इनका खुशी-खुशी घर पोची आनंदगा तनु इंटिकी विल्ली दी बह समझ रही थी कि घंटे वाले राक्षस की बार चूती है अंटे अंदर मंदी अंदर जनालु भैपड़ारू की राक्षस उन्नाडू पोरशला पेत्त राक्षस उन्नाडू का निया राक्षस उन्नाड एवरे ना एवर लेदू इमाटा मात्रमू अबद्धमानी चप्तुन दी वास्त वानटे रीयलल्गा आ गंटा साउन्ड एवर जेस्तुन नरू कोधुलिल चेस्तुन नरू वास्तों में गंटा बंदर ही बजाती थी से इन्नी रियल गर आक्षे स्रोडून नडा लेदू से एवर नडू कोथुलो आ साउन चेस्टून नारू तरेको उस दीन के बाद से गंटा वजाने की आवास किसीने नहीं सुनी सो अला तरवाता आ रोज अम्माई या घंटा आट आ बेल दीसकोने वेलीना तरवाता नेक्ष्ट डेर रोज नूटी आकर वरू आ बेल साउन नी विनले दू किसीने नहीं सुनी एवर विनले दू आ तरवाता बेल साउन आम्माई दीसकोचीना तरवाता होशियार लड़की राजा की ओर से ठेज सरे उपहार मिले चला अतित आलेंट पिल अम्माई की राजा दर्पना चाला चाला अंटे चाला गिफ्ट गा दुर कही साधेक उपहार मिले सब ने उसकी होशियारी और हिम्मत की प्रशांसा की अंदर की अंदरु तनु अथी टैलेंटु आणि प्रशांसा प्रशांसा हिम्मत अंटे चाड़ा ब्रेवगलू एबर एन फोरस्ट लाँ उन्दाला अंटे विरू उन्दरा कानि आम्माय मात्रम धाड़सम अंटे सहासम चेसींदी कि नेन उन्दानु विराकशास की नेनु राकशास वलं मिका अंदर ने काप आड़ताौ बोर आड़ताना अंचbody अंदर प्रशांसा नदे स्तुती चेस आरू समझ में आये आपको ए श्टोरी सबको तो ये स्टोरी समझ में आएगा तो ये स्टोरी के हम लोग क्या लेंगे मीनिंग्स लेंगे ओके सब लोग अपनी स्टी डबलो नोर्स निका लिए और मेरे साथ इसके मीनिंग्स लिखिए सो शब्दार दो सो चारो और चारो और चारो और अंटे पो साइज पहाडिया सो पहाडिया को बोलते हैं इल किल्स जंगल फोरेस्ट परेशान तेज सो तेज को बोलते हैं बेरिखाएं जावना जावना को बोलते हैं लंगल बिदाओव स्लीप विदाओ स्लीप विसी। विदाव स्लीप स्लीप मुसाफिर सुप्राइबर इनाम प्राइबस कोशियाद पीदीजेंड जारिया जारिया को बुलते बुशेश जोपडी स्माल हुट जून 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 विंस्पूट बंदल मंठी थेला बैर जूटी जूटी means force प्रशांचा करना यह गंडे की आवाज में से वीडिंग्स चारो और चुटू पकला से नार भूनु दगेरा साइब प्रश्ट पहाडी आटे हिल्स पधब पधब माउंटे जंगल फॉर्स्ट तेज वेरी हाई जागना सो विजली विड आउट स्लिक मुसाफिर ट्रैविलर इनां प्राइज होशियार इंगलिजेट जोपडिया से बुशिस जोपडी स्मॉल हट जून ग्रूप बंदर मंकी थैला बैग जूटी पॉस्ट